मात्र चार रुपया किलो के हिसाब से आलू बेचने के लिए किसान बेचैन है, लेकिन चार रुपया किलो के रेट से भी कोई आलू को नहीं खरीद रहा है। और अब इसके बाद किसान आलू को अपने खेत से निकालकर सड़क पर लाकर फेंक रहे हैं और उनका सीधे तौर पर कहना है कि जब हमारी लागत के आधा भी हमको नहीं मिल रहा है तो आलू बेचकर ही हम क्या करेंगे। अब आप खुद से सोचिए कि इस वक्त पर चार रुपया किलो के हिसाब से भी कोई आलू खरीदना नहीं चाहता है और किसान अपने खेत से आलू बेच रहा है तो उसको इतना रुपया भी नहीं मिल पा रहा है कि आलू को लगाते समय उसने उसमें जितना लागत लगाया है उसको भी निकाल सके। और इसके बाद से किसान सड़क पर उतरकर सरकार से कहते हैं कि आलू के लिए आप एमएसपी तय कीजिए और एक नियम बनाइए कि आलू कितना रुपया किलो खरीदा जाएगा। और किसानों का मानना है कि एक ऐसा नियम बनना चाहिए कि आलू एक निश्चित दर के नीचे के रेट में ना बेचा जाए। अब आलू के किसानों की यह स्थिति क्यों हुई है और किसान सरकार से क्या चाहते हैं, यह इत्मीनान से हमें समझना होगा। हमको या आपको अगर बाजार में मात्र चार रुपया किलो के हिसाब से आलू मिले तो हमारी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, लेकिन कम दाम में बिकने वाला आलू किसानों को सड़क पर उतरने के लिए मजबूर कर रहा है। और आज हम आलू के लिए एमएसपी से लेकर किसानों की मांग तक सब पर बात करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। यह वीडियो स्ट्रीट लर्निंग एजुकेशन के द्वारा प्रायोजित है। Street learning education online test series आपको लिए आपके लिए लेकर आया है, जहां पर हजारों क्यूरेटेड सवाल हैं। क्लास टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बिहार बोर्ड तथा सीबीएसई के बच्चे, आईआईटी, नीट, बैंकिंग, रेलवे और एसएससी के प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी सभी के लिए टेस्ट सीरीज की सुविधा उपलब्ध है, वह भी बहुत ही कम दाम में। दसवीं के बच्चे तो मात्र तीन सौ रुपए में सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं और चार हजार से भी ज्यादा सवालों पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, वह भी पर चैप्टर के हिसाब से। साथ ही बच्चों के लिए स्कॉलरशिप की सुविधा भी उपलब्ध है। एडमिशन और स्कॉलरशिप फॉर्म भरने की तारीख और जो भी अन्य जानकारी है वो आपको अपने स्क्रीन पर दिख रही है। जल्दी कीजिएगा क्योंकि ऑफर सीमित समय तक के लिए है। बाकी हम लोग वापस आते हैं अपने खबर पर। एक मामला बेगूसराय से सामने आया जहां पर किसान सड़क पर उतरकर सड़क पर आलू को फेंक रहे हैं। वहां पर कई कई किलो आलू एक एक किसान लाकर ऐसे ही सड़क पर फेंक देता है और उसके ऊपर से गाड़ियां गुजर रही हैं। अब किसान कह रहा है कि हम चार रुपया किलो आलू बेचने को तैयार हैं, लेकिन चार रुपया किलो भी हमारा आलू कोई नहीं खरीद रहा है और जब हमको चार रुपया किलो के हिसाब से भी नहीं मिल रहा है तो हम अपना आलू बेचकर ही क्या कर लेंगे। और इसके बाद से किसान अपना आलू लाकर सड़क पर फेंक रहा है।
अब किसान वहां पर दो चीज कह रहे हैं। सबसे पहली बात किसान कहते हैं कि सरकार की तरफ से एमएसपी तय होनी चाहिए कि आलू का जो फसल होता है उसके लिए एक एमएसपी तय हो जाए, जिसके मतलब कि सरकार एक रेट निर्धारित कर दे कि उस रेट के नीचे कोई भी आलू को नहीं खरीद सकता। और इसके बाद से किसानों को लगता है कि उनकी स्थिति सुधर सकती है। दूसरी बात किसान कहते हैं कि कोल्ड स्टोरेज में हमको जगह नहीं मिल पा रही है और कोल्ड स्टोरेज में जगह नहीं मिल पा रही है तो मजबूरी है कि हमको आलू बेचना होगा। अब आप यहां पर समझिएगा कि आलू का रेट इस वक्त पर इतना गिरा क्यों है। तो सबसे पहली बात कि कोई भी फसल जब कप, जब काटा जाता है तो उस वक्त पर बाजार में वह जो फसल होता है अत्यधिक अत्यधिक मात्रा में मौजूद होता है, जिसके कारण उसका वैल्यू नीचे होता है, मतलब कि उसका रेट कम होता है। लेकिन अब इसका उपाय क्या है? तो इसका उपाय कोल्ड स्टोरेज है। मतलब कि किसान इस वक्त पर आलू अपने खेत से निकाल कर कोल्ड स्टोरेज में रख देगा और किसान इंतजार करेगा कि दो महीने चार महीने के बाद रेट जब वापस से ज्यादा हो जाएगा तब कोल्ड स्टोरेज से निकालकर आलू किसान बेचता है। लेकिन अपने बिहार में कोल्ड स्टोरेज की उतनी सुविधा नहीं है। कोल्ड स्टोरेज में किसानों को आलू रखने के लिए जगह नहीं मिल पा रही है, जिसके कारण उनकी मजबूरी है कि या तो वो चार रुपया, तीन रुपया, दो रुपया किलो के हिसाब से आलू को बेच दें या फिर आलू को ऐसे ही खेत में छोड़ दें। और यहां पर जो बेगूसराय से मामला आया है वहां भी हो यही रहा है, किसान चार रुपया किलो भी आलू बेचने को तैयार है, लेकिन चार रुपया किलो भी उनके आलू का दाम कोई नहीं दे रहा है। और इसके बाद से किसान कहते हैं कि सरकार आलू के फसल को एमएसपी के दायरे में लाए। किसान कहते हैं कि एमएसपी लागू होना चाहिए आलू के फसल पर। अब एमएसपी का मतलब कि सरकार एक न्यूनतम दाम निर्धारित कर दे कि इस निर्धारित रेट के नीचे कोई भी आलू को नहीं खरीद सकता। मतलब कि किसानों के आलू का रेट जैसे गेहूं और धान का होता है, इसी प्रकार से निर्धारित कर दिया जाए, न्यूनतम मूल्य बना दिया जाए कि उससे कम में किसानों का आलू नहीं बिकेगा। और किसान इसी मांग को लेकर कहते हैं कि अगर सरकार हमारी बात को नहीं सुनती तब आगे हम आंदोलन करेंगे। और कुल मिलाकर बिहार में किसानों की जो दुर्दशा है इसको लेकर धीरे धीरे आप देखेंगे तो राकेश टिकैत जैसे दो बड़े किसान नेता हैं वो भी सक्रिय हो रहे हैं। उनको लगता है कि हाँ, यहाँ पर किसानों के अंदर नाराजगी है और इसको भुनाया जा सकता है। और आलू वाला मामला हमने आपको बताया और इसी प्रकार से तमाम फसलों को लेकर बिहार में किसानों की स्थिति है। अब आगे देखिए कि सरकार इस पर क्या कुछ करती है, आगे कुछ और जानकारी आएगी तो हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल आलू के फसल या किसी भी फसल को लेकर किसानों की दुर्दशा को लेकर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। तमाम जानकारी के लिए आप Janta Junction के साथ जुड़े रहिए। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।